हेलो गाइस, जैसा कि आप सभी जानते हैं ये हमारा Steno for all YouTube channel है। यहाँ हम बेसिक से लेकर एक्सपर्ट लेवल की आपको क्लास उपलब्ध करा रहे हैं। बेसिक में हम doctor G D Bisht, Gopal Dutt Bisht, जिनके नाम 250 शब्द प्रति मिनट की गति का रिकॉर्ड है, उनकी पुस्तक से हिंदी और इंग्लिश अलग अलग समय पर करा रहे हैं। यहाँ हमने आपको अपने Telegram group और लिंक सब कुछ शेयर किया हुआ है, आप देख सकते हैं। और यहाँ हमारा WhatsApp नंबर भी दिया हुआ है, for any inquiry and suggestion please contact this number. और Speedography जो डॉक्टर जी डी बिष्ट की बुक आती है उसके ग्यारह सौ phrases, 1100 Phrases and transcriptions हम टोटल यहाँ आपको इस प्लेलिस्ट के द्वारा कराएँगे। आप हमारी website W W Steno for all dot com पर जाकर भी किसी भी गति पर डिक्टेशन प्राप्त कर सकते हैं और त्रुटियों के आधार पर अपना रिजल्ट आपको मिल जाएगा। चलिए सभी तैयार हो जाइए। यहाँ मैं आपको पिटमैन और सिंपल शॉर्ट हैंड जो कि डॉक्टर गोपाल दत्त बिष्ट जी की पुस्तक है, उन दोनों के आधार पर मैं यहाँ आपको अंतर दोनों में आपको उपलब्ध करा रहा हूँ। चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आप सभी देख रहे हैं, यहाँ पहला वर्ड है गवर्नमेंटल। गवर्नमेंट आप पीछे हम बना चुके हैं पिछले अध्याय में। गवर्नमेंटल में क्या किया है, गवर्नमेंट में जी के लिए गा के लिए हमने डार्क किया इसको, गवर हो गया, जी हो गया, एंड then ला, गवर्नमेंटल केवल ये हो गया हमारा गवर्नमेंटल शब्द, जी देन ला, गवर्नमेंटल। जबकि इसके अपोजिट आप देखेंगे पिटमैन बुक में, पिटमैन बुक में क्या होगा, जा गा हो गया, गा के बाद में वी हो गया, एन हो गया और एन हाफ मेंट के अकॉर्डिंग देन एल, गवर्नमेंटल, ये पूरा इस तरह से बना हुआ है गवर्नमेंटल। उसी तरह से गवर्नर, गवर्नर इन्होंने किस तरह से बना हुआ है, गा हो गया, नाका हुक हो गया और रा डाउनवर्ड, आर डाउनवर्ड, गवर्नर। और उसी तरह से पिटमैन में आप देखते हैं तो किस तरह से बनाया हुआ है वो भी मैं आपको बता रहा हूँ। जी हो गया, वी हो गया और एन में आर हो गया, गवर्नर। ठीक है, दोनों में आप डिफरेंट देख सकते हैं। गवर्निंग, गवर्निंग, गवर्नर जैसे बनाया हुआ है उसी तरह से आईएनजी जोड़ देना है एन का हुक लगा के। ठीक है, ये गवर्निंग हो गया। आगे है गवर्निंग, इन्होंने सिंपल पिट सिम जो पिटमैन शॉर्ट हैंड है उसमें जी हो गया, वी हो गया, आईएनजी के लिए डॉट जो हुआ करता था। ठीक है, और यहाँ लाइट और डार्क का थोड़ा सा आप समझते हुए चलेगा क्योंकि मेरा पेन एक ही तरह से चल पाता है, परेशानी होती है तो नहीं बन पाता। यहाँ पे है गवर्नेंस, गवर हो गया, जी हो गया, एन हो गया, नेंस, ये आपका गवर्नेंस। उसी तरह से जी हो गया, वी हो गया, एन हो गया, एन और एस, गवर्नेंस, ये आपका हो गया। उसके बाद में आते हैं अल्टरनेटिव। ऑल के लिए जो हमारा टिक हुआ करता था पिटमैन में भी है, अल्टर डबलिंग के आप यहाँ पर और वी, उसके बाद में अल्टरनेटिव, ठीक है, ये वी बना दिया अल्टरनेटिव। जबकि आप इसमें देखेंगे पिटमैन में तो आप देखते हैं तो अल्टर हो गया, उसके बाद में ने हो गया, टी हो गया, वी हो गया, अल्टरनेटिव इस तरह से उन्होंने बनाया हुआ है। रिसोर्सफुल, आर हो गया, एस एस के लिए डबलिंग हो गया, एफ हो गया, डाउनवर्ड एल हो गया। इसमें क्या है, एक आर सर्कल, एक आर, फिर सर्कल, बड़ा सर्कल, एफ और एल, रिसोर्सफुल दोनों में डिफरेंट है। आगे आते हैं, नेक्स्ट शब्द है हमारा यूनियनिज्म। यू हो गया, यूनियन इन्होंने इस तरह से बनाया हुआ है और इज्म इस तरह से हो गया यूनियनिज्म। जबकि इसके सिंपल पिटमैन में आप देखेंगे यू हो गया, एन हो गया, फिर एक और एन हो गया, फिर एन और एम और एस, ये यूनियनिज्म। हिंदुइज्म, हिंदुइज्म में आप देख रहे हैं एच हो गया, हाल्विंग लगा दिया, हिंदू की आवाज़ आ रही है दो, और उसके साथ में एस और एम, हिंदुइज्म। जबकि इसमें देखेंगे आप एच हो गया, एन हो गया, डी हो गया, इज्म, हिंदुइज्म, इस तरह से बनाया हुआ है। आगे है इंस्टीट्यूशन। स्पेलिंग थोड़ा सा ध्यान दें, स्पेलिंग हो सकता है शायद मिस्टेक हो जाए कहीं, तो स्पेलिंग को थोड़ा सा ध्यान दे दें आप। इंस्टीट्यूशन, ट्यूशन, शन का हमने ये बना दिया, या आप इस तरह से भी लिख सकते हैं और इस तरह से भी लिख सकते हैं। डबलिंग नहीं करना है, नॉर्मली स्ट्रोक रहेगा ये। हम्म, इस तरह से इंस्टीट्यूशन इन्होंने भी इसी तरह से बनाया हुआ है, ठीक है, तो उसमें कोई चेंजेस नहीं है, दोनों सेम है। आगे आते हैं इंस्टीट्यूशनल। इंस्टीट्यूशन के अकॉर्डिंग ही इंस्टीट्यूशनल हमने बना दिया। ये इंस्टीट्यूशन जो बनाया था उसी के अकॉर्डिंग हमने उसको बना दिया, जबकि इसमें क्या इस तरह से दिया हुआ है। एनीबडी, एनी के लिए ये हो गया फर्स्ट प्लेस, बी हो गया, डी हो गया, एनीबडी। उसी तरह से एनी इन्होंने भी यही बनाया हुआ है।
ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है, मैं दोनों में इसमें जो सेम है सेम बना रहा हूँ, डिफरेंट है थोड़ा सा डिफरेंट, बस उनके में डॉट लगा हुआ है। नो बडी, नो बडी पे आते हैं, हमने प्रोनाउंसिएशन बेस बेस पे लिया हुआ है nobody. Doctor G D Bist की बुक में आपको नो बडी प्रोनाउंसिएशन बेस पे लगेगा और एनीबडी और नो बडी दोनों इसमें पिटमैन में आपको लाइन के ऊपर मिलेंगे। तो आपने वहाँ पे ऊपर एनी के लिए डॉट लगाना है, बडी के लिए अलग लगाना है, दोनों में अंतर लगाना है। इंडिविजुअल, इंड के अकॉर्डिंग हाफ और छोटा वी और L, individual L normal size का हो गया। उसी के इसमें भी केवल ये दिया हुआ है इंडिविजुअल, ठीक है। आगे है डिविजनल, डी हो गया, जन हो गया, एल उसी के साथ हो गया डिविजनल। इसमें क्या है, डी हो गया, डी then we Jensen और एल, डिविजनल ये हो गया। आगे आते हैं सब डिविजनल। इसमें क्या सब डिवीजन जैसे बनाया था, सर्कल के साथ में डिवीजन जोड़ देना है बस। डी डार्क बनता है तो ये चीज़ आप थोड़ा सा खुद बनाते हुए चलें। मेरे पेन से, माउस से मैं बनाने का प्रयास कर रहा हूँ तो उतना नहीं क्लियर बन पा रहा है। सब डिविजनल हो गया। देन आता है सब डिविजनल, सब एस और वी के अकॉर्डिंग इसको डार्क कर दिया और उन्होंने वी के साथ में सन लगा दिया, सब डिविजनल। एम्बैंक्ड, एम के लिए आपका लाइन पर बनता है और बी के लिए हमने ये केबल बनाया हुआ है तो एम्बैंक्ड हो गया। उसी के बिहाफ पर पिटमैन बुक में आप देखेंगे एम हो गया, एन हो गया, के हो गया, एम्बैंक्ड इस तरह से बनाया हुआ है एम्बैंक्ड। यहाँ डॉट लगाया हुआ है लाइट, तो एक ये लाइट डॉट। हम्म। आगे आते हैं एम्बैंक्ड, एम बैंक और एम्बैंक्ड। पिटमैन में हमारे बैंक और बैंक्ड के अकॉर्डिंग हमने बनाया हुआ है क्योंकि दोनों की सेम आउटलाइन है, सेंटेंस के बिहाफ पे आपको समझना है। एम बैंक, इसको हमने हाफ कर दिया, एम बैंक्ड के के लिए हाफ कर देना है ड की आवाज़ के अकॉर्डिंग। आगे आते हैं डिपार्टमेंटल। डिपार्ट के लिए हमारा केवल ये था डी और एल उसी के साथ में डिपार्टमेंटल, जबकि आप इसमें देखेंगे तो डी पी आर डी हो गया, पी आर हो गया, और मेंट, मेंटल इस तरह के शब्द आए तो आपको शायद रूल याद होगा, डिसजॉइन करके बनाते थे तो उन्होंने डिसजॉइन कर दिया, जबकि इसमें आसानी से बन रहा है, आप देख रहे हैं। आगे आते हैं पार्टली, फर्स्ट प्लेस की आवाज़ के अकॉर्डिंग पार्टली, ठीक है, पार्ट, ठीक है। उसी तरह से इसमें क्या है, पी बनाया, आर हाफ किया, एल अपवर्ड बनाया, पार्टली। पर्टिकुलरली, पर्ट के लिए हमने पर, यहाँ पे आप देख रहे हैं प्रोनाउंसिएशन बेस पे पार्ट तब आ रहा है, इसमें पार्ट, तो यहाँ पे हमने पर्टली, पर्टिकुलर, पर्टिकुलरली, ठीक है। तो एल को उतना ज़्यादा बड़ा नहीं करना है, पर्टिकुलरली आपने ये बना देना है, पर्टिकुलर, पर्टिकुलर पार्ट नहीं। यहाँ पे आप देखेंगे तो पार्ट हो गया और उसको डिजॉइन करके इन्होंने बनाया हुआ है पर्टिकुलरली। इनकॉर्पोरेट, इनकॉर्पोरेट में क्या करना है आपने, इन बनाना है और के में आर बनाना है, इनकॉर्पोरेट। उसी तरह से पिटमैन में भी सेम है, तो उसमें जो अंतर नहीं है मैंने आपको वो भी दिखा दिए हैं, ठीक है। आगे है इनकॉर्-, इनकॉर्पोरेटेड, इनकॉर्पोरेट और इनकॉर्पोरेटेड पिटमैन की बुक में दोनों सेम दिए हुए हैं, जबकि इनमें इनकॉर्पोरेटेड इस तरह से दे दिया, इनकॉर्पोरेटेड, इनकॉर्पोरेट, इनकॉर्पोरेटेड इस प्रणाली के आधार पर, इस बुक के आधार पर दोनों सेम है, तो आपको सेम बनाना है। आगे इनकॉर्पोरेशन, यहाँ आप देखिएगा जो मैं आपको Stenography में सबसे मेन फंडा है वो बताना चाह रहा हूँ। आप किसी भी शब्द की एक फैमिली देख लीजिए, उससे मिलते जुलते जितने भी शब्द आते हैं उनको बनाने का प्रयास करिए। कभी कोई भी शब्द आपको नहीं बनाना आता, आप डिक्शनरी उठाइएगा, डिक्शनरी उठा के आप उससे मिलते जुलते जितने भी शब्द आपको दिखाई दे रहे हैं, जैसे यहाँ देख रहे हैं आप इनकॉर्पोरेट, इनकॉर्पोरेटेड, इनकॉर्पोरेशन, सारे शब्द आ रहे हैं। तो अब क्या इन्होंने यहाँ तक तो इस तरह से बनाया था, लेकिन इस किताब में हमारे सिंपल पिटमैन में शन का इनकॉर्पोरेशन का बना देना है लास्ट में, इनकॉर्पोरेशन। जबकि आप इसमें देखेंगे तो इनकॉर्पोरेशन, पी में आर देन शन, इनकॉर्पोरेशन। प्रैक्टिकल, प्रैक्ट पी में आर हो गया, देन हाफ हो गया, कल का हमने ये बना दिया प्रैक्टिकल।
और इन्होंने ये बनाया हुआ है प्रैक्टिकल, मतलब लाइन पे टच करते हुए कह सकते हैं आप। ये दोनों सेम है, अलग नहीं है। आगे आते हैं अनप्रैक्टिकल। अन के लिए जो प्रोनाउंसिएशन भी आप पे उन्होंने लिया है उसी के साथ में अनप्रैक्टिकल। तो आप आप देखेंगे, मैं एक बार पुनः बनाने का प्रयास कर रहा हूँ। इन प्रैक्टिकल और अनप्रैक्टिकल इन्होंने लिया लाइन से ऊपर करके बनाया हुआ है, ठीक है, इस तरह से अन, ये लाइट डैश लगा दिया, ये कुछ नहीं है, ये हो गया हमारे शब्द। आगे आते हैं क्वेश्चन लेवल। क्वेश्चन के साथ में क्वेश्चन विशेष प्रणाली में अगर आप देखेंगे तो क्वेश्चन के लिए यहाँ लाइन पर क्वागुआ के अकॉर्डिंग बनाया गया है, क्वा क्वेश्चनेबल। और जबकि इसमें क्या, यहाँ पर क्वा और एस बी क्वेश्चनेबल। अनक्वेश्चनेबल उसी के बिहाफ पर लाइन पर अनक्वेश्चनेबल ये हो गया। यहाँ पर क्या अन इन्होंने इस तरह से बनाया हुआ है, तो आप ये देख सकते हैं। आगे है प्रैक्टिस प्रैक्टिसेस, दोनों शब्दों के लिए पी में आर देन के और एस। प्रैक्टिस और प्रैक्टिसेस दोनों के लिए सेम है, इसमें क्या प्रैक्टिस के लिए ये है। आगे है प्रैक्टिशनर, शन के साथ में नर लगा देंगे, ठीक है। इसमें क्या हुआ है, प्रैक्ट के लिए हाफ किया, देन के बनाया, टी बनाया, शन हो गया, आर अपवर्ड, ये क्या हुआ है। प्रैक्टिस्ड, जैसे प्रैक्टिस अभी तक बनता आ रहा था उसी बिहाफ पे एस टी एस डी का लूप लगा दिया। इसके अपोजिट इसमें आपको पी आर और के बस इतना ही बनाया हुआ है। एंटायरली, एंटायर टर डर के चैप्टर के अकॉर्डिंग डबलिंग वाले प्रिंसिपल के एंटायरली एल के एन के साथ एल डाउनवर्ड आता है तो ये एंटायरली हो गया। एंट इन्होंने क्या किया, एंट के अकॉर्डिंग टी डी के अकॉर्डिंग हाफ किया एन को, देन आर बनाया, देन ली बनाया, एंटायरली। इंडस्ट्री विशिष्ट प्रणाली में आपको लाइन के नीचे इंडस्ट्री मिल जाएगा, उसी के साथ इंडस्ट्रियल हो गया। जबकि आप देखेंगे तो यहाँ पर इंडस्ट्री इस तरह से बनाकर दिया गया है, इन डस सर्कल देन टी, ये इंडस्ट्रियल सर्कल के साथ में है ये, ठीक है। तो इसको थोड़ा समझने का प्रयास करें। आगे है इंडस्ट्रियलाइज, इंडस्ट्रियल हमने ये जोड़ दिया था, उसी के साथ में इंडस्ट्रियलाइज। इसमें क्या किया हुआ है, इसको इंडस्ट्रियलाइज ये बनाया हुआ है, ठीक है, एल के साथ में। इंडस्ट्रियलाइज्ड एस टी का लूप जोड़ देंगे बस इसी के साथ में, ठीक है। उन्होंने भी यही किया हुआ है, जैसे इंडस्ट्री ये बनाया हुआ है, ठीक है। इंडस्ट्रियलाइजेशन, जब भी जेशन आएगा तो जेशन के अकॉर्डिंग एक और सर्कल के साथ में ये इंडस्ट्रियलाइजेशन, और उसी तरह से इसमें भी ये इंडस्ट्रियलाइजेशन। आगे है कंटिन्यूअली, कंटिन्यू कमकन के डॉट के अकॉर्डिंग कंटिन्यू, कंटिन्यू हो गया, आप देख रहे हैं कमकन के लिए, और उसी के साथ में एल जोड़ देना है, कंटिन्यूअली हो गया। अब इसमें आप देखेंगे तो कैसे बनाया हुआ है, कन हो गया, एन हो गया, एल हो गया, कंटिन्यूअल इन्होंने ये बनाया हुआ है। कम कन के लिए इन्होंने भी डॉट लगाया है, तो आपको ऐसा भी जो भी आपको इजी लग रहा है वो प्रणाली आप यूज़ कर सकते हैं। कंटिन्यूअस कम कन के लिए हमारा डॉट, और उसके बाद में अस की आवाज़ के लिए सर्कल, कंटिन्यूअस सर्कल चलिए हम यहाँ लगा दे रहे हैं।
और उसी तरह से टी एन एस, ये उन्होंने एन और एस तब बनाया हुआ है। कंटिन्यूसली कमकन के लिए डॉट एस और एल कंटिन्यूसली। उसी तरह से इसमें एन एस एल, ठीक है, ये उन्होंने एक्स्ट्रा बनाया हुआ है। आगे है डिसकंटिन्यू, डिस के लिए डिसजॉइन करके सर्कल बना दिया, कंटिन्यू के लिए एक और डैश उसी के पैरेलल लगा दिया डी, डिसकंटिन्यू हो गया हमारा डिसकंटिन्यू। उसी तरह से पिटमैन में आप देखेंगे डिस हो गया, देन कंटिन्यू के लिए पूरा न्यू बना दिया कंटिन्यू। आगे है डिसकंटिन्यूड, डिस हो गया, कंटिन्यूड, न्यूड में आया तो इसको हाफ कर दिया। उसी तरह से इसमें डिस हो गया, कमकन के लिए डॉट डैश बनाया, एन हो गया, डी, डी को इधर शो करा दिया कंटिन्यूड, ठीक है। आगे है डिसकंटिन्यूएशन, डिसकंटिन्यूएशन में आपने कुछ नहीं करना, डिसकंटिन्यूएशन सन का हुक लगा देना है, डिस हो गया, कंटिन्यूएशन, या तो आप इसको थोड़ा सा गैप के साथ में बना सकते हैं ये, ठीक है। उसी तरह से इसमें क्या किया हुआ है, डिस हो गया, कंटिन्यू शंड के लिए ये एस एच एन के साथ में एन का हुक लगा के हाफ कर दिया, शंड कंटिन्यू। आगे है ऑर्गेनाइज्ड, और हो गया, गे हो गया, एस टी एस डी का लूप हो गया ऑर्गेनाइज्ड। और उसमें क्या किया हुआ है, एफ और वी का हुक लगा, एन का हुक लगा दिया, ऑर्गेनाइज। ऑर्गेनाइजेशनल, और हो गया गेनाइजेशनल, ये हमारा ऑर्गेनाइजेशनल। इसमें आप देखेंगे तो बनाने में थोड़ा सा इजी लेंदी मेथड बन दिया, ऑर्गेनाइजेशनल, ये जेशन के साथ में एल जोड़ा है तब इसके साथ में इस तरह से बनाया। मैं आपको एक बार दोबारा से बना के दिखा दे रहा हूँ। पिटमैन और दोनों ही रिमूव हो गए तो कोई बात नहीं, दोबारा से हम बना दे रहे हैं। ऑर्गेनाइजेशनल, जेशन हो गया, एल हो गया, ऑर्गेनाइजेशनल। इसमें क्या हुआ है, इसमें ये और गे नाइजेशनल, ये शन के साथ में एल। आगे है रीऑर्गेनाइजेशनल, री के लिए क्या करेंगे, आर बना देंगे एक अपवर्ड की फॉर्म में, जिसने भी प्रीफिक्स सफिक्स किए हैं तो पता ही होगा, नहीं किए हैं तो हमारे वेबसाइट पर आपको दिया हुआ है और हमारे वेब यूट्यूब चैनल पर भी आपको मिल जाएंगे। और नहीं समझ में आता आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, नंबर दिया हुआ है। उसी तरह से रीऑर्गेनाइजेशनल, रीऑर्गेनाइजेशन, रीऑर्गेनाइजेशन। आगे रीऑर्गेनाइज्ड, अभी हमारा रह गया डिसऑर्गेनाइज्ड। डिस के लिए हमारा डिस हो गया, उसी के साथ में ऑर्गेनाइज्ड, इस तरह से आप बना सकते हैं एस टी एस डी का लूप लगा के डिसऑर्गेनाइज्ड। और उन्होंने क्या किया हुआ है, डिस बनाया और ऑर्गेनाइज एन का हुक लगा दिया, इन्होंने इस तरह से बनाया हुआ है। रीऑर्गेनाइज्ड, री हो गया, ऑर्गेनाइज्ड, री और गे एन एस टी के साथ में लूप लगा दिया, ऑर्गेनाइज्ड। उसमें क्या है, री ऑर्गेनाइज्ड, इन्होंने ये बनाया हुआ है। डेवलप और डेवलप्ड, इसमें क्या करेंगे, डी के साथ में वी एल, गैप ज़्यादा दे दिया, और उसी तरह से डेवलप्ड, ये हमने डेवलप्ड। इसमें क्या किया है, इसमें केवल दो तरह से दिया हुआ है, डेवलप पी पूरा और एक डेवलप्ड, इसमें भी इस तरह से दिया हुआ है। आगे है डेवलपमेंट, तो यहाँ हमने इसको डेवलपमेंट को उस तरह से काउंट कर लिया है, डेवलपमेंट। और इसमें किस तरह से बनाया हुआ है, डेवलपमेंट डी हो गया, वी एल हो गया, पी हो गया, एम एन टी हो गया, ठीक है। तो आपका ये डेवलपमेंट। उसी के साथ में डेवलपमेंट डी हो गया, वी डी हो गया, वी हो गया, एल हो गया, डेवलपमेंटल, ठीक है। अब उसी तरह से आप इसमें देखेंगे तो इन्होंने क्या किया हुआ है, मेंट वाले जो चैप्टर था हमारा स्पेशल प्रीफिक्स, उसके बिहाफ पर इन्होंने डिसजॉइन कर दिया है, ठीक है। तो आपको पेन उठाना पड़ेगा। डिवैल्यूएशन डी हो गया, देन वी में एल और शन का हुक, डी वैल्यूएशन ही हो गया।
अब उसमें देखेंगे, इसमें जो था वो ये बनाया हुआ है, तो हो सकता है आपस में दोनों में मैच करेगा। तो जो आपको इजी लग रहा है वो करिएगा। और मैं वही कहूँगा, अगर आपने एक Steno अच्छी तरह से करनी है तो उस तरह के, उस फैमिली के सारे वर्ड एक साथ सर्च करिएगा, उनको एक साथ बनाने का प्रयास करिएगा। आपको कभी भी एक शब्द बनाना है, आप चार बनाने का प्रयास कीजिएगा। उस फैमिली से, उस साउंड से मिलते जुलते जितने भी शब्द हैं आप बनाइएगा। तो मैं आशा करता हूँ कि इस कंडीशन के साथ में आप बहुत अच्छे स्टेनोग्राफर बनेंगे। और अगर कोई भी परेशानी है, कोई भी जानकारी है, सुझाव है, और हमारी वेबसाइट पर भी आप जाकर किसी भी डिक्टेशन के लिए प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ हम आपको फ्रेजेस, ग्रामेलॉक्स शॉर्ट फॉर्म आपको उपलब्ध करा रहे हैं डिक्टेशन के साथ में। 40 word per minute, 60 word per minute, 80 word per minute, 100 word per minute, इस तरह से हमने 180 तक आपको डिक्टेशन दिए हुई है। आप English या Hindi किसी भी लैंग्वेज में डिक्टेशन प्राप्त कर सकते हैं। और यहाँ पे हमने अपना Contact Number भी शेयर किया हुआ है। साथ ही अगर अगर डिक्टेशन पसंद आ रही है आपको, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, अपने साथियों को बताइएगा जो भी सीखना चाहते हैं। ये सारा कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट है। आप देख रहे हैं जो वीडियो पे हमने अपलोड किया हुआ है ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, लेकिन हो सकता है इन फ्यूचर पॉसिबिलिटी ना हो।